कि तरफ से धुआधार बैटिंग की उमीद कर सकते हैं इस हदी सते पर खेलने वाले बैट्समेन को तोड़ा मुसीबत का सामना करना होगा कोई शॉट लगाने से पहले हुद कुछ संभालना होगा और हमें हिट्स मिला है हम पहले बैटिंग करना चाहते हैं बैटिंग करने के लिए सर्फिस बहुत अची लग रही है फिल्डिंग टीम ग्राउं में है ओपनिंग बैट्समेन भी परवेलियन से आ चुके है दोनों ही टीम के लाइन अप में कुछ शांदार खिला रही है हमें एक रोमांचक खेल की उमीद है गेन को मैदान से उठाया एक बाउंस अब फिंस के अंदर पारी शुरू करने का बहतरीन तरीका शांदार डिलिवरी पूरी तरह से बैट्समेन को मायूस कर दिया अब फो बाल बाल बचे एक स्विंग और एक मिस बैट्समेन की खिस्मते साथ दिया इस डिलिवरी के साथ वोवटी समापती बेल्स उड़ने लगी ना जवाब बॉलिंग उन्हें अपनी रंड नीती बनाई रखना है बिना विकेट्स खोए आसानी से बैट्कुट चूँ जाती बाल बेल्समेन की इस डिलिवरी से माप दि आसानी से बैट्कुट चूँ जाती फिल्डर में बहिया सोज गूज से काम लिया बैट्समेन की अच्छी सोज गूज एक रम लेने में काम्याद बेल्स उड़ने लगी ना जवाब बॉलिंग ये नए बल्लेबाद है उमीड है ये टीम को बचा लेंगे बई है शॉट गेन फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई वाँ क्या डिलिवरी है अफो बाल बाल बचे बॉल्लर ने बैट्समेन को इस डिलिवरी से माँद दी शांदार डिलिवरी पुरी तरह से बैट्समेन को मायूज कर दिया समय का सही चैन नहीं किया गेन फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई वाँ क्या डिलिवरी है फिल्डर्स बाल पकड़ने के लिए तयार हो रहा है गेन फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई शांदार डिलिवरी पुरी तरह से बैट्समेन को मायूज कर दिया आसानी से बैट को च्यू जाती बहुत ही शांदार शाट है कलाई का लाजवाब स्कमाल और की समाप्टी में गेन को स्टेंट तक पहुँचा दिया बॉलर लाइन से उपर चला गया अमपार की तरफ से नोबाल फ्री हिट लगने वाला है बैट्समेन के लिए ये अच्छा मौका है एक स्विंग और एक मिस बैट्समेन की खिसमते साथ दिया फिल्डर्स मैदान में अपनी तयारी कर रहे हैं गेंज फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई फिल्डर्स मैदान में अपनी तयारी कर रहे हैं फिल्डर्क के हाथ रक्षट बन गये हैं ये नए खिलाडी है इन्हें टीम के प्लैन को ध्यान में रक्कर खेलना होगा फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तैयार हो रहा है सिलसेलवार तरीके से एक और विकेट गिरा इस बाल से अगर विकेट गिर गया तो वो हैट्रिक बना सकते हैं इस सीजन की अब तक यह सबसे बड़ी क्याच होगी यह नए खिलाडी है इन्हें टीम के प्लाइन की समय का सही चैन नहीं किया गेन फिल्डरस को चीरते हुए निकल गई आउटसाइड एच बाल बिलकुल बॉगरी लाइन च्छेगा रन बनाने की शुरुआत का लाजवाब तरीका बॉलर ने बैक्समेन को इस डिलिवरी से माद दी अब गेन बाजी करने के लिए मीडियम के सर्फ हुदा रहा है अफो बाल बाल बचे समय का सही चैन नहीं किया फिल्डर का बहतरीन थ्रो गेन बिलकुल स्टंप के पीछे फिल्डर मेदान में अपनी तयानी कर रहे है ये रहा सीरा हिट ओफ आसे में चूप हो गई फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तयार हो रहा है गेन फिल्डर को चीड़ते हुए निकल गई समय का सही चैन नहीं किया चोके के साथ वोर्ड पूरा हुआ अब तक कि जबर्दस टाइमिंग क्या ये हैट्रिक बाउंडरी होगी बेतरीन ड्राइव लगाचर बॉल की गती को रोका अच्छी रन्निंग अराम से क्रीज के अंदर वापसी शांदार डिलिवरी पूरी तरह से बैट्समैन को मायूज कर दिया फिल्डर्स मेदान में अपनी तयानी कर रहे हैं गेन फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गरी वाप क्या डिलिवरी है बेल सूरने लगी लाजवाब बॉलिंग नए खिलारी मैदान में इन्हें पारी के अंदर टिके रहना होगा बेल सूरने लगी लाजवाब बॉलिंग ये तो नए बले बाज है लेकिन जिम्मेदादी से स्कोरिंग रिट बढ़ाने की कोशिश करनी होगी ये इनको सीधा स्टैंग टक पहुंचा दिया छे रन बहुत बढ़िया सिक्स है आज़ानी से बैट कुछ चूँ जाती अफो बाल बाल बचे फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तयार हो रहा है गेंज फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई फिल्डर्स मेदान में अपनी तयारी कर रहे हैं गेंज फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई समय का सही चैन नहीं किया अच्छी रन्निंग, अराम से क्रीस के अंदर वापसी किसी भी हाल में विकेट लेने के लिए औफ स्पिनर को मैदान में उता रहा है गेन को मैदान से उठाया बाउंडी लाइन के सामने एक बाउंस गेन को मैदान से उठाया आगे होकर आउंसाइट के तरफ बढ़ा दिया अब तक की जबरदस्ट टाइमिंग, क्या ये हैटिक बाउंटी होगी बल्ले बास के तरफ से शांदार हिट बढ़िहा शॉर्ट, बैट्समेन ने सही समय पर लगाया बढ़िहा शॉर्ट ऐसे में कुछ नया करने के कोशिश नहीं करनी चाहिए ये पार्टनर शेप बैटिंग पीम के लिए बहुत जरूरी है स्टम्पिंग के लिए बढ़ा अपील लगता है इसे बहुत बारी की से देखेंगे क्योंके यह बहुत गंभीर मामिला है यहाँ थर्ड अंपाई की राय माएंगी जा रही है कीपर का बहत्तरीन प्रदेशन तीजी सो पीच्छेटी भी गेंग के तरबरा और एक जटके में स्टम्प कर दिया दूसरी ओर विकेट्स गिर रही है उमीद है शुरुवाती कुछ गेंदों का ये सामना कर पाएंगे बॉलर में बैट्समेन को इस दिलिवरी से माद दी किसी भी हाल में विकेट लेने के लिए आफ स्पिनर को मैदान में उता रहा है लाजवाब फिल्डिंग बैट्समेन रन लेने में नाकाम बैट्समेन की अच्छी सूजगूज एक रन लेने में काम्याब फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तैयार हो रहा है गेंद फिल्डर को चीरते हुए निकल गरी बरिया शॉट भागने के कोई ज़रूरत नहीं अब तक की जबर्दस टाइमिंग क्या यह है टिक बॉंडरी होगी टाइमिंग का तो जवाब नहीं बैल सूड़ने लगी ला जवाब बॉलिंग इन्हें अपने गेंप्लान से हैट कर कुछ नयान नहीं करना चाहिए ला जवाब फिल्डिंग बैट्समेन रन लेने में नाकाम बैट्समेन की अच्छी सूजगूज एक रन लेने में काम्याब फिल्डर्स मैदान में अपनी तैयारी का रहे है गेंज फिल्डर्स को चीरते हुए निकल गई बैल्स उड़ने लगी ला जवाब बॉलिंग मेदान पर बैट्समेन आ रहे हैं वो इस बैट्स को जल से जल सब्सक्रना चाते हैं जब तक के बॉल्लर्स को इस तमकार न कर दे जबरदस्ट फिल्डिंग एक अच्छे थ्रो के साथ बॉल्ल को वापर स्टेम के पीछे भेगा बॉल्लर्स ने यहां कुछ नयापन लाने के कोशिश की है बेल सुरने लगी लाजवा बॉल्लिंग यह नए बलेबाज हैं उमीद है यह टीम को बचा लेंगे उन्होंने इस बार ओर दिविकेट बॉल करने का फैसला किया है कुछ नया करने के लिए ज्यादा रंज के लिए वो बॉल को ऑन साइट पर फ्लिक करते हुए बैट्समिन की अच्छी सूजगूज एक रंग लेने में काम्याव एक छूटी सी गल्ती से गेंज शरीप लग सकती थी बहतरीन ग्यनबाजी की कोशिश जिसके वज़े से ताबड तूड विकेट्स लिए उन्हें अपनी रंडीटी बनाए रखना है बिना विकेट्स थोए अब गेंज बाजी करने के लिए मीडियम पेसर को उता रहा है वो बाज को बड़े गोर से देखा और मैदान के तरफ सी रे इट किया बल्ले बाज बाल को जाने दिया बेतरीन ड्राइव लगा कर बॉल की गती को रोका ट्विल्डे का जबरदस प्रियास दर्शक बेखाबू हो रहे हैं क्रीस पर बले बाज के तरफ से बड़ी चूप इस तरह आउट होते तो बहुत बुरा होता है और अम्पैर ने अपना फैसलाब बदल दिया उन्हें अपनी रण नीती बनाए रखना है बिना विकेट्स ठोए साइट बदलने के लिए बॉलर ने रिक्विस्ट की है यहां वो कुछ विशेश करने वाले हैं एक बेहतरीन वोवर की समापती एक विकेट मेटन वोवर फ्रंट फूर्ट को आगे कईके बड़ भी खूबसूरते से बचाओ किया उन्होंने इस बार ओर दिविकेट बॉल करने का फैसला किया है कुछ नया करने के लिए फिल्ड में रोमान चक कोशिश गेंग को बिल्कुल स्टब के पास फेका उन रनों के साथ बैसमेन ने शुरुआत की साइट बदलने के लिए बॉलर ने रिक्वेस्ट की है यहां वो कुछ विशेश करने वाले हैं ज्यादा रन्स के लिए वो बॉल को ऑन साइट पर फ्लिक करते हुए अच्छी रन्निंग अराम से क्रीस के अंदर वापसी इस बार उसने अच्छी तरह डिफेंस किया ज्यादा रंज के लिए वो बॉल को ओन साइड पर फ्लिक करते हैं फिल्डर का शानदार प्रजर्शन रन बचाने के लिए तेजी से थ्रो किया बैस्मेन अमपेर के फैस्टे से हैरान है लेकिन उसे वापस पैविलियन जाना होगा यह नए खिलारी है इन्हें टीम के प्लैन को ध्यान में रखकर खिलना होगा इस डेलिवरी के साथ वोवर की समापती बल्ले बाजों का रन रेट कम करने के लिए ही मीडियम पैसर का इस्तमाल कर रहे हैं बॉल बैक के बीच लगी और उसने आउन ड्रेग कर दिया बल्ले बाज की यह सोची समझी रन नीती थी और लेक साइट की तरफ खेला किनारे से लगतर बाउंडरी लाइन के तरफ चार रन के लिए खेलने में जल्दबाजी दिखाई गेन बल्ले के किनारे लगतर बाउंडरी की तरफ के लिए एक स्विंग और एक एक मिस्ट बैस्मन की खिस्मत साथ दिया आखिर में फिल्डर की बेहतरीन कोशिश फिल्डर बाल पकड़ने के लिए तयार हो रहा है बल्ले बास के लिए एक अच्छा वोवर भागने के कोई ज़रूरत नहीं खेलने में जल्दबाजी लिखाई गेन बल्ले के किनारे लगकर बाउंडरी की तरफ चली गई उन रनों के साथ बैस्मन ने शुरुआत की फ्रन्ट फूट को आगे करे बरी खूबसूरते से बचाओ किया क्या बात है बाउंडरी की तरफ जाती हुए बाल कुछ चतुराई से रोका गेन सही सीधे विकेट पर आ रही है लेकिन उसने अच्छी तरह डिफेंस खेला ला जवाब फिल्डिंग बैस्मेंन रन लेने में नाकाम शानदार डिलेवरी पुरी तरह सर बैस्मेंन को मायूस कर दिया बोहर की समप की डॉट बॉल से हुई अच्छी बॉलिंग गलाई का अच्छा स्तमाल किया बैस्मेंन ने और उसने पॉन साइट के तरफ बाल को खुमा दिया फिल्डर्स की शानदार फिल्डिंग देखने को मिली फिल्डर का जबर्दस प्रियाज दर्शक बेखाबू हो रहे हैं बॉलर लाइन से उपर चला गया अमपाइन की तरफ से नोबाल आस दिल्वरी के कारण इसे चोट लिगी पुफ ऐसा नहीं कर पाया के शॉट ठेले या गेन कुछ जाने दे क्रीस पर बैट्समेंट के लिए फ्री हिट बैट्समेंट की तरफ से शांदार प्लेसमेंट आफसेट में बॉल पहुंचाने की तेजी से हरकर बेल सुड़ने लगी ला जवाब बॉलिंग नए खिलारी मैदान में इन्हें पारी के अंतर पिके रहना होगा किसी भी हाल में विकेट लेने के लिए आफस्पिनर को मैदान में उतर रहा है फ्रील्डर का बहतरी थ्रो गेन बिल्कुल स्टप के पीछे उन्होंने इस बार ओवर दिविकेट बॉल करने का फैसला किया है कुछ नया करने के लिए अच्छी रनिंग अराम से क्रीस के अंदर वापसी यह तो नए बलेबास हैं लेकिन जिम्मेदादी से स्कोरिंग रेट बढाने के कोशिश करनी होगी बेल्स चमकने लगी यह नजगी की मामिला हो सकता है लगातार विकेट्स गिर रहे हैं मैदान पर बहुत अच्छी फील्डिंग इन्हें जमे रहना है और अप्ती टीम के लिए गेम को फिनिश करना है गेन बाजों के लिए एक बहतरीन आउसर बॉलिंग करने के लिए तयार कुछ अलग करने की कोशिश बॉलर की तरफ से लूस डिलिवरी साफ साफ नोबाल है फ्री हिट लगने वाला है बैट्समेंट के लिए यह अच्छा मौका है बॉलर में बैट्समेंट को इस डिलिवरी से माद दी ऐसे आउसर पर संतुलंग खोया और अब खड़े होने के लिए जूद रहा है फिल्डिंग टीम बिचार कर नहीं है अमपार का कहना है कि वो नट आउट है दिलवरी के कारण इसे चोट लेगी वो फैसला नहीं कर पाया कि शॉट छेले कि अब गेंग कुछ जाने दे इन्हें अपने गेम प्लैन से हैट कर कुछ नया नहीं करना चाहिए जहें इनकी थोड़ी धीमी गदी आउट स्टम सूर गई दूसरी ओर विकेट्स गिर रही हैं उमीद है शुरुवाती कुछ गेंदों का ये सामना कर पाएंगे लगा था तीसरा विकेट लेने से वो चूप गया बॉल बैट के बीच लगी और उसने ओन ड्रीव कर दिया फिल्डर का बहतरी थो गेंग बिलकुल स्टम के पीछे अब गेंग बाजी करने के लिए मीडियम पेसर को उता रहा है बलेबास की ये सोची समझीर रन नीती थी और लेक्ट साइट की तरफ ठेला बैट्समेन की अच्छी सूजगूज एक रन लेने में काम्याब ला जवाब फिल्डिंग बैट्समेन रन लेने में नाकाम अच्छी रन निंग आराम से क्रिस के अंदर वापसी फिल्डर का बैट्रीन थ्रो गेन बिल्कुल स्टब के पीछे उन्होंने इस बार और दी विकेट बॉल करने का फैसला किया है कुछ नया करने के लिए इस बार इन्होंने हो बैल्स उड़ने लगी लाजवाब बॉलिंग आफिर में जीतने वाली टीम के लिए खेल आसान हो गया पूरी टीम में चश्क कर माहल अरे हग भी तो बनता है झाल झाल झाल